जहां दोस्तों बीक वास 19 में चुम और चाहत दोनों की बिग फाइट है हो रही है और भी खाने को लेकर जहां जब चाहत पांडे खाना पकाने जाती हैं तो चुम खूद पड़ती है चाहत पर और जो है फिजिकली जो है टॉर्चर किया जा रहा है चाहत पांडे को वहीं आपको बता दे अब चाहत पांडे के सपोर्ट में जिहां चाहत पांडे के सपोर्ट में जो है ना सिर्फ इंडिया बल्की पाकिस्तान से भी विदेश से भी हर जगह के कोने कोने से ल और आपको बताते हैं जड़ा पुब्लिक के रियक्शन इस वक्त जो हैं दोनों को लेकर सामने आ रहे हैं दरसल फैन जो हैं लगातार चुम और चाहत के वीडियो पर अपना रियक्शन दे रहे हैं और वो भी कोने-कोने से एक ने लिखा दे आर टारगेटिंग चाहत फॉर तो दूसरे ने लिखा ये चुम को किसने चुम लिया है हो क्या गया है आखिरकार इसको I hope this gets shotted on weekend का बार दिस चुम is getting physical with all and she is so high for not a big fan of चाहत पांडे but everyone is targeting her badly for no reason not fair तो वहीं एक और ने अपना reaction देते हुए कहा feeling bad for चाहत यार कहा खाने पर रोक और नहाने पर भी रोक why everyone targeting her तो वहीं अपना reaction देते हुए एक और ने लिखा I think चाहत जैसी भी है पता नहीं but उसको सब लोग target कर रहे हैं सब को लगता है वो easy target है इसलिए उसे target कर रहे हैं तो वहीं एक fan ने और लिखा चाहत पांडे के लिए और बड़ा ही खोबसूरा सा reaction जो हो दिया है उन्हीं आपको बता दे लिखती है शेहनास की feel आ रही है उसको भी ऐसे ही target किया जाता था और उसकी dressing को भी ऐसे ही चाहत क जो है परेशान कर रहे हैं चाहत को पब्लिक की a full support है love from Pakistan ये बातों आप जानते ही है पहले रजस से fight हुई चाहत पांडे की फिर अब चुम से हुई है और पूरा का पूरा घर जो है उनकी dressing sense को हो चाहे उनकी चोटी को लेकर हो सब ही उनको target कर रहे हैं और चाहत पांडे कि इस वक्त अकेली ही काफी है सब पर भारी है यूं कह सकते हैं और काफी अच्छा खेल रही है आपकी क्या राय है कौन सही है कौन गलत है आपर चाहत पांडे या चुम जो भी आपकी राय है कमेंट जरूर कर डाले कमेंट स्क्षन में दोस्तों और साथ ही हर लेटिस्ट के लिए बॉलीबुल की दीवाने चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और क्या आपको भी शेहनास गिल की याद आती है चहात पंडे को देखर जो भी आपके रहा है जरूर कमेंट कीजिएगा